चंदन का बहुत अधिक धार्मिक महत्व है, इतना अधिक कि आप किसी भी धर्म स्थल पर चले जाएं, वहां पर लोग चंदन या चंदन का टीका लगाए हुए मिल जाएंगे। चंदन न केवल देवताओं को लगाया जाता है बल्कि शक्ति स्वरूपा देवी माँ को भी लगाया जाता है। इतना ही नहीं, सभी भक्तगण अपने ललाट पर चंदन का टीका लगाते हैं। चंदन शीतल होता है। शीतल होने के साथ साथ चंदन शक्तिवर्धक भी होता है। फलस्वरूप शांत चित्त होकर सकारात्मक ऊर्जा के साथ भक्ति भाव में लगने के लिए चंदन का प्रयोग करने का विमर्श धर्म और धार्मिक लोग देते हैं। चंदन की शीतलता नकारात्मक ऊर्जा को दूर करती है, शांत भी करती है। जब आराध्य और आराधक चंदन से युक्त होकर आमने सामने होते हैं तो उनके बीच सकारात्मक धारा का प्रवाह होता है, सकारात्मक ऊर्जा की धारा का प्रवाह होता है और दिव्यता की अनुभूति होती है। यानी ईश्वर की उपस्थिति या दिव्यता की अनुभूति कराने में चंदन सेतु का काम करता है। मान्यता है कि चंदन लगाने से रुष्ट देवता और ग्रह सकारात्मक होते हैं, तन मन का ताप दूर होता है, तन मन के दोष दूर होते हैं और मानवीय सामंजस्य भी मजबूत होते हैं। जप करने के लिए माला के रूप में भी चंदन का प्रयोग होता है। यानी चंदन सिर्फ आस्था से ही नहीं बल्कि मनोकामनाओं व मानवीय संवेदनाओं के लिए भी शुभ व महत्वपूर्ण माना गया है। चंदन लगाने के भी कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं। सबसे पहले नियम तो यही है कि ईश्वर की आराधना में प्रयुक्त होने के कारण जब भी चंदन का तिलक लगाएं, तिलक लगाने से पूर्व स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। दिशा की बात की जाए तो उत्तर या पूर्व की ओर मुख करके चंदन का टीका लगाना शुभ माना गया है, अच्छा माना गया है। चंदन का टीका हमेशा ललाट बिंदु यानी कि भौहों के मध्य में ही लगाना चाहिए। भगवान को तिलक लगाने के लिए अनामिका उंगली का ही प्रयोग करना चाहिए। वहीं स्वयं के लिए या किसी अन्य व्यक्ति के लिए या कार्य के लिए तिलक लगाने के लिए अलग-अलग उंगलियों को लेकर के अलग-अलग महत्व की बात विद्वज्जन, विद्वान लोग करते हैं। जैसे कि मध्यमा उंगली से तिलक लगाने से आयु में वृद्धि होती है, उम्र बढ़ती है। अंगूठे से तिलक करने से मजबूती यानी कि पुष्टि बढ़ती है, यानी कि अंगूठे से तिलक लगाना पुष्टिवर्धक होता है। शुभ और धार्मिक कार्यों के लिए अनामिका उंगली का प्रयोग करना शुभ माना गया है। पितृ कार्यों में चंदन का टीका लगाने के लिए मध्यमा उंगली का प्रयोग करना चाहिए। वहीं ऋषि कार्यों में कनिष्ठा उंगली का प्रयोग करने का सुझाव विद्वान लोग देते हैं। तंत्र पूजा में चंदन का टीका करने के लिए तर्जनी उंगली का प्रयोग करने का विधान है, विमर्श विद्वान लोगों ने दिया है।
इस तरह से चंदन लगाने के कुछ नियम कहे गए हैं, बनाए गए हैं, माने गए हैं। चंदन का न केवल धार्मिक महत्व है बल्कि इसका बहुत अधिक औषधीय महत्व भी होता है। शीतल और पुष्टिकर होने के कारण आयुर्वेद की कई औषधियों के निर्माण में चंदन का औषधीय उपयोग होता है, जिनमें से विशेषकर सिरदर्द या बुखार की औषधियों में, खुजली या त्वचा से संबंधित औषधियों में, मूत्र एवं जननांगों से संबंधित रोगों की औषधि निर्माण में, मुख से संबंधित रोग, विशेषकर दांतों और मसूड़ों से संबंधित रोगों की औषधियों में चंदन का प्रयोग होता है। वायरल इन्फेक्शन से होने वाले रोगों आदि की औषधियों के निर्माण में भी चंदन का प्रयोग सदियों से होता रहा है। अनुभवी वैद्यगण अलग-अलग अनुपात में मिलाकर अलग-अलग औषधियों में चंदन का प्रयोग करते रहे हैं। चंदन के शीतल और पुष्टिकर प्रकृति के होने के कारण मन मस्तिष्क से जुड़े रोगों में भी या इनसे संबंधित जो रोग हैं उनकी औषधियों के निर्माण में भी चंदन का प्रयोग होता रहा है, क्योंकि चंदन में वास्तव में ही बहुत ही असरकारी औषधीय गुण होते हैं। ज्योतिष में ग्रहों की समस्या के समाधान के लिए भी चंदन का प्रयोग किया जाता है। विशेषकर राहु केतु के उपचार में चंदन के प्रयोग का विमर्श विद्वत जन देते हैं। दरअसल बहुत सारे विद्वान राहु केतु को सर्प की श्रेणी में रखते हैं, मानते हैं। पश्चिम के ज्योतिषियों के बीच में भी राहु ग्रह को ड्रैगन्स हेड तथा केतु को ड्रैगन्स टेल कहा जाता है, यानी कि राहु को सर्प का अगला हिस्सा तो वहीं केतु को सर्प का पिछला हिस्सा कहा जाता है। और जगत विदित है कि सर्प स्वयं के भीतर के विष के ताप से जब तपित होते हैं, पीड़ित होते हैं, तो उसको शांत करने के लिए चंदन के वृक्ष का सहारा लेते हैं। कहा गया है कि चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। भुजंग यानी कि सर्प जब स्वयं के जहर से विचलित होकर सर्प चंदन के वृक्ष पर शांति का अनुभव करते हैं, तो इससे सिद्ध होता है कि चंदन के भीतर बड़ी से बड़ी नकारात्मकता को, बड़ी से बड़ी गर्मी को शांत करने की क्षमता होती है। इसीलिए राहु केतु की नकारात्मकता को शांत करने के लिए चंदन का प्रयोग किया जाता है। चंदन के इत्र, चंदन के टीके और चंदन की लकड़ी का प्रयोग करके राहु केतु की शांति करने का विधान है, जिससे राहु केतु से मिलने वाली नकारात्मक ऊर्जा, पीड़ा अर्थात जातक या जातिका को राहु या उससे मिलने वाली पीड़ा पीड़ित नहीं कर पाती।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।